तो इस वीडियो में बात करने वाले HDFC bank के बारे में और HDFC bank ने दोस्तों आज मैं प्रूफ करके दिखा दिया है कि फाइनली अभी ये स्टॉक यहाँ पर पूरी तरह से सेटल डाउन हो चुका है और ये स्टॉक कुछ भी हो जाए तेरह का लेवल और डाउन साइड ब्रेक नहीं होने देगा। आज अगर दोस्तों मार्केट को किसी ने सस्पेंड किया है तो वो है सबसे पहले आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक ने क्यों किया है टू इस वाटरफॉल रिजल्ट और सेकंड नंबर पर आईसीआईसीआई बैंक से किसी ने हाथ मिलाया है मार्केट को सस्पेंड करने के लिए तो वो है यहाँ पर HDFC bank. ये दोनों ने मिलकर ही आज मार्केट को सस्पेंड करवाया है, वरना अगर HDFC bank ICICI bank की वो कर दे तो मैं बड़ा सा फल मार्केट के अंदर आज देखने को मिलता। अभी दोस्तों HDFC bank की बात करें तो मैंने आपको बताया भी था कि आपको यहाँ पर करना क्या है कि तेरह सौ के आसपास अगर आप चाहे तो बाइक करके चल सकते हैं, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग डिमांड है आज का जो यहाँ पर लो लगा है। अगर आप देखें तो एक तीन दो शून्य, एक तीन दो दो के आसपास का लगा है, जो आपको इस कैंडल का भी लो देखने को मिल रहा है। ठीक है, उसी रेंज का ही आपको एक लो यहाँ पर बनता हुआ देखने को मिला है। अगर तुम तुम इसका इंट्राडे का चार्ज भी देखते हैं तो इंट्राडे में भी अगर आप यहाँ पर देखो तो एग्जैक्टली एक तीन दो शून्य, एक तीन दो दो के लेवल से ही हमें एक स्ट्रांग बाउंस यहाँ पर देखने को मिला है। तो आप इस रेंज को तेरह सौ बीस से तेरह सौ दस की एक रेंज को बहुत ही स्ट्रांग सपोर्ट मान के यहाँ पर चल सकते हो। हमारा दोस्तों इंट्राडे का भी कुछ सेटअप रहता है जो हमने यहाँ पर ऑलमोस्ट आपके साथ डिस्कस किया। हुआ ये कि अगर इंट्राडे में आपको डे हाई डे लो ब्रेकडाउन किसी भी डायरेक्शन में ब्रेक होते हुए देखने को मिले, आपको ट्रेड लेने हैं। ठीक है, तो जैसे यहाँ पर तेरह सौ पचास का लेवल ब्रेक हुआ, यहाँ पर एक बार के लिए आपको तेजी देखने को मिली। एक तीन छः शून्य, एक तीन शून्य शून्य छः पाँच तक ये स्टॉक भागा। ठीक है, देन वापस स्टॉक मार्केट के अंदर एक कुल बकाया यहाँ पर एक पुलिंग बूथ बना और जैसी कॉलिंग वेज का BREAKOUT आया, आपको वापस से एक डेढ़ मिला। तेरह सौ साठ और तेरह सौ सत्तर तक के लेवल से यहाँ पर अच्छे होते हुए देखने को मिले हैं। तो इसी तरह से अगर आप चाहो तो भी आप कुछ इस तरह के ट्रेड यहाँ पर ले सकते हो। अभी HDFC bank के लिए कल के लिए कौन से लेवल से इम्पोर्टेंट है, तो अगर HDFC bank कल तेरह सौ अस्सी के ऊपर निकलता है, इससे चाहे वो गैप ओपनिंग हो या कुछ भी हो, ठीक है, गैप ओपनिंग करने के बाद अगर वो सस्पेंड कर लेता है अबाउट तीन हज़ार अस्सी, तो आपको एक शार्प रिकवरी देखने को मिल सकती है। ऑक्साइड और चौदह सौ से चौदह सौ पचास तक के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। डाउन साइड की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो डाउन साइड में अभी जो आपके लिए लेवल है वो तेरह सौ पचास का तेरह सौ पचास के नीचे निकलता है। शॉर्ट साल मारो, पहला TARGET लगा तेरह सौ चालीस, सेकंड TARGET होगा तेरह सौ तीस और फाइनल TARGET जॉब का होगा होगा तेरह सौ बीस से तेरह सौ दस की एक रेंज। ठीक है, तो ये कुछ लेवल है जो आपको कल के लिए भी यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। तो दूसरी ओर हम यही करते, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।